ये वीडियो में आपको बताने वाला हो कि हम फ्लूइड विस्कोसिटी बिट्विन दे प्लेट्स कैसे फाइंड करना ले ठीक है तो मैं कोशन बढ़ता हो क्या लिखा है अब प्लेट 0.025 मीटर डिस्टन फॉर्म फिक्स पे तो ड्रॉप करते है डियाग्राम एक फिक्स प् क्या बोलेंगे आप डिवाई बोलेंगे ठीक है फ्लॉप फिक्स प्लेट मूज अट डिस्टन मतलाब यू कितना दिया है यहाँ पे 60 सेंटीमीटर पर सेकंड क्योंकि हमें यूनिट वाइस ही समासा कि वेलोसिटी का यूनिट हो सकता है सेंटीमीटर पर सेकंड अभी से कन और रिक्वाइर जाब हमें फोर्स दिया है कितना दिया है दीक है कनके नूटन पर यूनिट अरिया देगेए कन To maintain the speed, determine the fluid viscosity between the plate, अब ये speed को maintain रखने के लिए, ठीक है, हमें क्या find करना है, viscosity find करना है between the plate, तो चलो लग जा दे हमने काम पे, पहले इसे भी कर्वेट कर लेंगे, dy को किसमे मीटर में क्या हो जाए, 0.025, इंटो 10 बार माइनस 3 मीटर, इतना समस्था आपको, mm को किसमे क्या हमने मेटर में, पहली step क्या रहे हैं हमें, आम लिख देते हैं, we know that, ठीक है, tau di, u di, dy di, कुछ, ठीक है, तो ये क्या हुआ, change in distance, ये कितना है, 0.025, इंटो 10 बार माइनस 3 मीटर, पर एक चीछ पर आप गवार करो, तो यहाँ पे, velocity आप में एक ही दिया है, दूसरा नहीं दिया, du को लिख देंगे, u minus 0, समझ रहा है क्या, change in velocity, दूसरे का तो fix है न वो, di आ नहीं है, तो कहा लिख देंगे, u minus 0, u कितना हो जाएगा, 0.6, minus 0, 0.6 मीटर पर से, अब ये दोना value दिये तो हम लिका सकते है, velocity gradient, क्या आज हैं फिर velocity gradient, velocity gradient is nothing but du by dy, du कितना है, 0.6, dy कितना है, 0. 0.025, 10.4, minus 3, ठीक है, अब velocity gradient निकाल लिए, यहां से हमने, टाव दिया है, तो formula पूट कर सकते है, कौन सा, हमें पता है, टाव एक वर्ट क्या होता है, mu into du by dy, then, क्या निकालना है, में mu निकालना है, तो mu को पहले ही अलग कर दो, क्या हो जाएगा, टाव डिवाइड में du by du, समझ रहा है, then, टाव का value क्या हो जाएगा, 2 है हमें दिया, यहां 2 लिख दिया, du by dy, du by dy मतलब इसका ultra, क्या हो जाएगा यह, 0.6, और multiply में क्या हो जाएगा, 0.025 into 10 इस पार minus 3, समझ रहा है, आपको कितना value आजाएगा, 0.025 into 10 इस पार minus 3, इसे इसे cancel करें, कितना आजाएगा, 0.3 आजाएगा, ठीक है, मत अब क्या लिख सकते हैं, वहाँ पे, 0.025 into 10 इस पार minus 3, divided by 0.3, तो चलो उसको पूरे दे देते हम, उसका point हटाके क्या हो जाएगा वो, एक, दो, तीन है, तो यहां लिख देते हैं, 25 into 10 इस पार minus 6, कैसे है समझ रहे हैं कि आपको, यह जो है ना, तीन पॉइंट, point के, बात में, तो उसको क्या करते हैं, point को बात में लाने के लिए, हमने 10 इस पार minus 3 दे दिया, इसे मैं और एक step में लिखता हूँ, 10 इस पार minus 3 दे दिया, पहले से वहाँ पे 10 इस पार minus 3 है, और नीचे में 0.3, इस समझें कैसे कि हमने, एक point को manage कर दिया, अब जो यह value है, यह उपर से ले जाएंगे, क्या हो जाए, 25 by 3, 10 इस पार minus 6 प्लास वर, यह समझा कैसे है, नीचे में कहा था, minus उन उपर कहा तो, plus, दोनों का division solve कर लो, कितना आएंगा, देख लो, 25, 3, 3, 8 जा, 24, 1, point आजाएंगा, 3, 3, 3, मदब इसका solution केता हैंगा, 8.33 into 10 इस पार minus 5 और, viscosity का जो unit है, वो लिख दो, newton second per meter square, समझा, यह आगया value हमारा, viscosity का, समझा कैसे solve के हमने, जो हमें दिया था, वो हमने पहले रख लिया हाथ में, फिर change in velocity निकाल लिया, velocity gradient, देन जो formula था, standard उसमें put करके, हमने viscosity का value नि इतनी viscosity चाहिए, so as to maintain the d-speed, ठीक है, धान रहेंगा, thank you